अस्सलाम वालेकुम ऑल, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। काफ़ी टाइम के बाद वीडियो अपलोड हो रही है। एक्चुअली उसकी वजह ये थी कि एक दो तो आजकल में कोई टॉपिक्स थे नहीं, <clears throat> तो वैसे इंशाल्लाह कल एक और अपलोड होगी जैसे ही आ, पंजाब यूनिवर्सिटी की थर्ड मेरिट लिस्ट लगती है। तो अब आते हैं अपनी इस वीडियो की तरफ जो है NUST के एडमिशन के बारे में। तो NUST का आप लोगों को पता होगा कि NUST NET 1 की रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुकी है। तो NET इसके बारे में कंप्लीट डिटेल, NET है क्या, NUST entry test है, इसके बारे में जो बेसिक डिटेल्स हैं ना उस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है। एक वो जो होगी पुरानी में, अगर आप कहेंगे तो मैं लिंक दे दूँगा। उसमें यह है कि आप कितने मार्क्स लें तो आप किस फील्ड में जा सकते हैं, ठीक है। पहले मैं आपको सिर्फ एक बेसिक सा फ़र्क बता दूँ NET और ई कैट से रिलेटेड। ई कैट में अगर आप टेस्ट में अच्छे मार्क्स लेते हैं तो आपका रैंक इम्प्रूव होता है, यानी एग्रीगेट इम्प्रूव होता है वहाँ पे। और अगर NET NUST के एंट्री टेस्ट की बात करें तो यहाँ पे अगर आप टेस्ट में अच्छे मार्क्स लेते हैं तो आपका एडमिशन कंफर्म होता है, क्योंकि यहाँ पे एफएससी के परसेंटेज वो इतनी ज़्यादा नहीं है जैसे ई यूईटी के केस में है, तो इसीलिए ये बहुत ज़्यादा इफेक्ट आता है इस चीज़ का, ठीक है ना। तो ये चीज़ें माइंड में रखनी है कि NUST का एंट्री टेस्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। यूईटी का इम्पोर्टेंट है, ई कैट इम्पोर्टेंट है, लेकिन वो ऊपर नीचे हो भी तब भी एडमिशन की पॉसिबिलिटीज़ होती हैं, लेकिन यहाँ पे वो केस नहीं बनता। अच्छा जी, पहले सबसे पहले रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर, तो आप लोगों ने इस वेबसाइट पे चले जाना U G under graduate admissions dot nust dot E D U dot P K पे। उसके बाद आपके पास एक विंडो ओपन होगी, उसमें ये इस तरह का एक ऑप्शन होगा। यहाँ पे आपने कर देना है new registration for NET पे क्लिक, और आप इसमें क्रिएट लॉगिन पे आ जाएंगे। यहाँ पे आप लोगों ने अपना नाम, फादर नेम, ईमेल आईडी जो भी हो, ये चीज़ें मतलब फिल करके अपना अकाउंट बना लेंगे। उसके बाद आप इसमें दोबारा लॉगिन करेंगे, यूज़र नेम और अपना पासवर्ड। आपको यूज़र नेम और पासवर्ड ईमेल कर दिया जाएगा। बाज़ दफ़ा ईमेल इनबॉक्स में आते हैं, बाज़ दफ़ा स्पैम फोल्डर में होती है, तो वो चेक अच्छे से कर लीजिएगा कि कहाँ पे क्रेडेंशियल्स आपके मौजूद हैं। बाद में आप पासवर्ड चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद आपके पास एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा। एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों ने फिल करना है। फर्स्ट नेम, मिडिल नेम जो है, date of birth, gender, nationality, C N I C नम, या फिर अगर कोई इंटरनेशनल है तो उनका अपने हिसाब से, या बे फॉर्म नंबर जिनका भी नहीं सी एन आई सी बना हुआ, फादर्स नेम, उनका स्टेटस, स्टेटस में आई थिंक यही होगा ना कि डैडी अलाइव। उसके बाद उनका प्रोफेशन अगर यहाँ पे कर देंगे तो फिर आई थिंक ये ऑप्शन भी ख़त्म हो जाएंगे। उनकी इनकम, उनकी ईमेल, ये कंपलसरी नहीं है फादर्स ईमेल। ये जहाँ पे ना रेड स्टार्स बने होंगे ना तो ये तो कंपलसरी चीज़ें हैं, जहाँ पे ये रेड स्टार्स नहीं बने हुए तो वो कंपलसरी नहीं होंगी, तो आप स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं, अगर प्रोवाइड करना चाहें तो प्रोवाइड भी कर सकते हैं, कोई ख़ास मतलब नहीं होगा उसमें issue. Mother's mother's name, mother's status, और यहाँ पे आपने पिक भी अपनी लगानी है साथ। उसके लिए ये ओनली कौन सी हो, पी एन जी या जी I F, J P G, J P E G formats में होनी चाहिए, और उनकी मैक्सिमम जो है साइज़ 150 के बी तक होना चाहिए। आप इंटरनेट से अगर साइज़ रिड्यूस करना चाहें तो ऑनलाइन रिड्यूस भी हो जाते हैं। और यहाँ पे आपने फ़ोटो के जो टर्म्स एंड कंडीशन है वो भी एक्सेप्ट करनी है।
उसके बाद मदर्स प्रोफेशन, मदर्स इनकम, अगर कोई वो जॉब कर रही हैं तो। उसके बाद प्रोविंस ऑफ डोमिसाइल, डिस्ट्रिक्ट आपका, area, religion, are you special person में ये आ जाता है कि आपको कोई मतलब माजूर तो नहीं है, कोई डिजीज़ तो नहीं है, यानी कि बाय बॉर्न कोई पैदाइशी मसला तो नहीं है। Do you have any chronic communicable disease, ये भी इसी तरह का ही आ जाता है, कोई डैमेज, यस नो सिंपली कर सकते हैं। Are you first in your family applying for an university degree, अगर है तो ठीक है यस कर दें, अदरवाइज़ नो। यहाँ पे प्रेजेंट एड्रेस आ जाएगा, अगर दोनों सेम ही हैं तो यहाँ पे सिर्फ क्लिक करेंगे, यहाँ पे भी आपका एड्रेस आ जाएगा, सिटी आ जाएगी। यहाँ पे चीज़ें जो आप करेंगे वो यहाँ पे खुद ब खुद हो जाएगा, सेम एज अबव पे कर देंगे तो। उसके बाद फ़ोन नंबर, अपना मोबाइल नंबर आप लोगों ने देना होगा, गार्डियन या पेरेंट्स में से किसी एक का मोबाइल नंबर देना होगा, उसकी उनकी रेजिडेंस अगर सेम ही है तो फिर तो सेम एड्रेस आ जाएगा, या इस तरह अगर कोई और है या उनके दो रेजिडेंस हैं तो उस हिसाब से ये बॉक्स फिल होगा। उसके बाद है पेइंग कैडेट स्कीम के लिए अगर आपके पेरेंट्स में से कोई आर्मी, नेवी या पीएएफ में है तो वो यहाँ पे येस करेंगे, अदरवाइज इसे नो ही रहने देना। अब NET 1 की बात हो रही है तो NET 1 सिर्फ कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा इस्लामाबाद में। जो NET 2 और 3 होता है वो साथ क्वेटा और कराची में होता है हेल्ड। तो अभी के लिए सिर्फ और सिर्फ इस्लामाबाद में होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा H12 कैंपस में, सेक्टर H12 में। एकेडमिक बैकग्राउंड आपका क्या है, एफ एस सी क्यू है, इंटरमीडिएट है, एफ ए है, ओ लेवल है, होम इकोनॉमिक्स है, इक्विवेलेंट है, डिप्लोमा ऑफ एसोसिएट इंजीनियर, जो भी है यहाँ पे कर देंगे। उसके बाद आपका ऑप्शन आ जाएगा फ़ीस का, तो आपने कैसे पे करनी है, जिस हिसाब से आप करेंगे यूएसडी में या रुपीज़ में, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने अमाउंट आ जाएगी। उसके बाद आपने ये नीचे डिक्लेरेशन फॉर्म, डिक्लेरेशन जैसे यूईटी के केस में था ये भी वैसे ही है। डिक्लेरेशन फॉर्म ये होता है कि आपने ऊपर जो चीज़ें लिखी हुई हैं वो बिल्कुल जेन्युइन है, लेजिट है, आपने उसमें कोई मिस्टेक नहीं की हुई, आपने आपने उसमें कोई दो नंबरी नहीं की हुई, कोई फेक चीज़ नहीं प्रोवाइड की हुई। जब आप कोई चीज़ फेक प्रोवाइड करते हैं तो ये आप यहाँ पे डिक्लेरेशन में जब एक्सेप्ट करते हैं तो इसका ये मतलब है कि यूनिवर्सिटी जब भी चाहे आपको निकाल सकती है अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस के तहत, अगर आप किसी भी किस्म के आ, कोई भी मतलब गड़बड़ करते हुए पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आप सेव फॉर्म कर देंगे और उसके बाद नेक्स्ट के बाद प्रीव्यू फॉर्म कर देंगे और आपने फिर अपना, जब आपने ये कर दिया होगा, ऑनलाइन सबमिशन हो चुकी होगी, फिर आपने अपनी फ़ी इनवॉइस जो है वो प्रिंट कर लेनी है, एच बी एल की किसी ब्रांच में आपने वो डिपॉजिट करवा देनी है। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए आप दोबारा री लॉगिन करेंगे और वहाँ पे अपना टेस्ट डेट और सेशन सेलेक्ट करेंगे। और ये पहले आओ पहले पाओ की बेस पे होता है। अगर आप जल्दी करेंगे तो आप अपनी मर्ज़ी से टेस्ट डेट और स्लॉट और टाइम ले सकते हैं। अगर आप लेट अप्लाई करेंगे तो फिर आपकी ये अपॉर्चुनिटीज़ ख़त्म होती जाएंगी, क्योंकि वो सीट्स आहिस्ता आहिस्ता फुल होती जाएंगी। तो पहले आओ पहले पाओ वाला हिसाब है यहाँ पे। उसके बाद आपने एडमिट कार्ड अपना प्रिंट कर लेना है अकाउंट में लॉगिन करके। अच्छा जी, सेलेंट फीचर्स क्या हैं NET के, वो ये हैं कि कैंडिडेट्स जो है ना एक से ज़्यादा टेस्ट में अपेयर हो सकते हैं, यानी कि NET 1 जो दे रहा है वो 2 भी दे सकता है, 3 भी दे सकता है, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। NET का जो टेस्ट होता है वो सिर्फ़ और सिर्फ बुक्स से होता है। अब बुक्स उसमें वो सिर्फ ये नहीं कि पंजाब बोर्ड, वो फेडरल बोर्ड की भी कंसल्ट कर सकते हैं।
तो आप बुक्स सारी ही देखेंगे, वो बुक्स कोई भी ले सकते हैं। उसके बाद जो NUST जो है तीन लोकेशन पर होता है, मैंने अभी बता दिया था, इस्लामाबाद में होता है NUST कैंपस में, कराची और क्वेटा में होता है। जो इस्लामाबाद में होता है वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है और कराची और क्वेटा में जो होता है पेपर बेस्ड टेस्ट होता है, मार्च और जुलाई में, यानी NET 1 और 2 होगा। अब इनकी डेट्स जो हैं, तो पहला ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की जो डेट है 14 नवंबर से स्टार्ट हो चुकी थी, वीडियो थोड़ी सी लेट आ रही है, 21 तक है अभी इसकी डेट, तो अभी बहुत टाइम पड़ा हुआ है, आराम से अप्लाई कर सकते हैं। और टेस्ट होगा कब? 28 से आगे इन डेट्स पे होगा, दिसंबर में ही। आ, और एक और है, कह सकते हैं कि मिस इंटरप्रिटेशन है या मिसकंसेप्शन है कि लोग कहते हैं कि जी NET 1 में सारा FSc से आता है, ऐसा कुछ नहीं है, ज़्यादातर से होता है, लेकिन कह सकते हैं कि थर्टी फोर्टी की रेशो में हो सकता है फ़र्क ज़्यादा हो, यानी कि अगर FSc पार्ट 1 से 50% आता है तो पार्ट 2 से शायद 40% आता हो, इतना फ़र्क होगा। ये नहीं होगा कि वहाँ से बिल्कुल ही 80% आपको पार्ट 1 से दे दें और पार्ट 2 से जो है 20% दें, ऐसा कोई चक्कर नहीं होता। तो ये चीज़ माइंड में रखनी है। तो मॉर्निंग का जो टेस्ट होगा वो सुबह 9 बजे से 12 बजे तक होगा और उसके बाद 2 बजे से 5 बजे तक होगा। eligibility criteria जो है 60% आपके मार्क्स होने चाहिए S S C, H, S, H, S S C में, और बाकी जो हैं नॉन FSc stream वाले उनके लिए भी यही सेम क्राइटेरिया है। इक्विवेलेंस में 60% सब्जेक्ट या ग्रुप जैसे भी हैं उस बेस पे उनके होने चाहिए। और जो बाकी मतलब आप डिटेल्स में पढ़ लीजिएगा। हाँ, जो BS बायोटेक्नोलॉजी के लिए है ना, उसमें आपके सिर्फ FSc A level equivalent qualification को ही कंसिडर किया जाता है, मतलब उसमें ये टेस्ट लाजमी नहीं रहता। अच्छा जी, FSc, अब ये ग्रुप्स हैं जो प्री इंजीनियरिंग के ग्रुप तकरीबन हर प्रोग्राम में अप्लाई कर सकते हैं। प्री मेडिकल के इंजीनियरिंग को छोड़ के बाकी और मैथमेटिक्स, फिज़िक्स, इस तरह फिज़िक्स को छोड़ के बाकी तकरीबन सब में ही अप्लाई कर सकते हैं। जिनका combination mathematics, physics and computer science है मेजर सब्जेक्ट्स के तौर पे, यानी कि कह सकते हैं प्री ICS वाले आई थिंक इन्हें कह देते हैं, तो वो इन फील्ड्स में अप्लाई कर सकते हैं। प्री मेडिकल जिन्होंने एडिशनल मैथ की रखी हो वो तक वो भी सारे प्रोग्राम्स में अप्लाई कर सकते हैं। <clears throat> उसके बाद प्री इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स जिन्होंने एडिशनल बायोलॉजी रखी हो वो भी सारे प्रोग्राम्स में अप्लाई कर सकते हैं। मैथमेटिक्स या फिजिक्स जो जिनके इन तीन तीन में से ये दो मेजर्स हों वो सिर्फ इनमें अप्लाई कर सकते हैं। मैथमेटिक्स अगर उस किसी का एक ही मैथमेटिक्स है सिर्फ, बाकी दो सब्जेक्ट्स डिफरेंट हैं यानी फिजिक्स और कंप्यूटर साइंस नहीं है, तो वो इन फील्ड्स में अप्लाई कर सकते हैं। अकाउंटिंग और फाइनेंस वाले इन फील्ड्स में अप्लाई कर सकते हैं। FA या इक्विवेलेंट जो है जिनकी मैथमेटिक्स या अकाउंटिंग या फाइनेंस नहीं है तो इन फील्ड्स में सिर्फ अप्लाई कर सकते हैं। ए लेवल के लिए भी यही सेम क्राइटेरियाज हैं, mathematics, chemistry and physics as major हो तो इन फील्ड्स में अप्लाई कर सकते हैं। बाकी ये साथ आप लोग मतलब ये देख लीजिएगा खुद ही जो मतलब है। मैंने FSc को इसलिए डिस्क्राइब कर दिया कि वो जो मेजर है ना पब्लिक, तो वो उनसे ही होती है रिलेटेड, तो इसलिए मैंने उनको थोड़ा सा ना डिस्क्राइब कर दिया ज़्यादा टाइम लगा के।
उसके बाद मेरिट कैलकुलेशन का क्या है जी, तो NUST Entry Test जैसे मैंने बताया बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो 75% NUST अपना टेस्ट कंसिडर करती है आपके मेरिट के लिए, तो इसमें मार्क्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसमें वीडियो देख सकते हैं आप लोग, प्रीवियस मैं ऊपर कार्ड्स में भी वो कर दूंगा लिंक अटैच, एंड पे भी वैसे थंबनेल पे भी लगा दूंगा, तो आप चेक कर लीजिएगा वो वाली वीडियो जिसमें बताया हुआ है कि कितने मार्क्स चाहिए होते हैं आपको अपनी मनपसंद फील्ड लेने के लिए, तो उसमें आप वो चेक कर सकते हैं। इंस्ट्रक्शंस कैंडिडेट्स के लिए ये आप लोगों को वैसे पता भी है, मास्क पहनना ज़रूरी है आजकल, जैसे कि कोविड रिस्ट्रिक्शंस चल रही थी तो उस वजह से पॉकेट साइज सैनिटाइज़र आपके पास अपने पर्सनल यूज़ के लिए होना चाहिए। सिक्स फीट तक डिस्टेंस होना चाहिए। कोशिश करें कि किसी से हैंडशेक ना करें या फिज़िकल कॉन्टैक्ट आपका ना हो रहा हो, ये इस तरह मतलब जो भी हैं। और ये भी उन्होंने लिखा हुआ है कि टेस्ट के लिए ना आए अगर आपको कोई ऐसे सिम्टम्स हो, बुखार हो, हेडेक हो या फ्लू हुआ हो, नॉर्मल कफ हो या सांस लेने में मुश्किल आ रही हो, तो इस केस में आप टेस्ट देने के लिए ना आए। और ना ही टेस्ट आपका टेम्परेचर 99 डिग्री फ़ारेनहाइट से ज़्यादा होना चाहिए, अदरवाइज़ आपको टेस्ट सेंटर में अलाउ ही नहीं किया जाएगा। तो ये साथ अपने मतलब ये प्रोटोकॉल्स जो हैं उनके वो भी आप लोगों ने फॉलो करने होंगे। उसके बाद आ जाती है फ़ीस fee structure. तो ये तो बाद का इशू होता है, वैसे अभी मतलब नहीं करना चाहता, वैसे मैंने कर दिया क्योंकि अक्सर लोग पूछते हैं, तो मैंने इसलिए कहा कि पहले ही साथ ही कर दें। तो ये सब कुछ था NUST Entry Test के बारे में, जो अब जिसकी एडमिशन्स ओपन हो चुके हैं। तो जिनके अभी तक एडमिशन पीयू में भी नहीं हुआ, यूईटी में भी नहीं हुआ, तो वो चाहते हैं कि इस अपॉर्चुनिटी को अभी से कैश करना, तो पहले अटैम्प्ट में दे दें। दूसरा और तीसरा मौका भी मिलता है, तो आपका हाईएस्ट स्कोर कंसिडर होता है, आप उसकी बेस पर अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं इनकरेज करूँगा आप लोग ज़रूर अप्लाई करें और ये टेस्ट दें, स्पेशली वो जिनका भी कहीं पे एडमिशन नहीं हुआ। और कोशिश करें अच्छे से अच्छे मार्क्स लें, जितने ज़्यादा मार्क्स होंगे स्कॉलरशिप के चांसेस भी इसके टेस्ट के मार्क्स के साथ डिपेंड करते हैं। अगर आप टॉप करते हैं तो आपकी स्कॉलरशिप आई थिंक पहले ही लग जाती है स्टार्ट में, तो ये चीज़ माइंड में रखनी है। उम्मीद करता हूँ कि बाकी वीडियोस की तरह आपको ये वीडियो भी अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को ढेर सारे लाइक्स दें और कमेंट्स में अप्रिशिएट भी किया करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thank you so much and अल्लाह हाफिज़।